नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के टॉप टेन परियोजनाओं की जो 2050 तक वास्तविकता बन सकती हैं। ये परियोजनाएं हमारे देश को और भी ऊंचाइयों तक पहुंचने में मदद कर सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, हाइपरलूप। यह तकनीक दुनिया में यातायात की परिभाषा को हमेशा के लिए बदल देगी। हाइपरलूप एक कैप्सूल रूपी चुंबकीय ट्रेन है जो 1000 टू 1300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। अन्य विकसित देशों के साथ भारत में भी इस परियोजना पर काम शुरू हो गया है। भारत में मुंबई और पुणे के बीच इस ट्रेन को चलाने की तैयारी है। इसके लिए हाइपरलूप परिवहन तकनीक में अग्रणी कंपनी वर्जिन हाइपरलूप वन के साथ समझौता भी हो गया है।
नंबर टू, इंडियन इकोनॉमी। भारतीय अर्थव्यवस्था जिस तेजी से बढ़ रही है उसकी वजह से वह साल 2050 तक अमेरिका को भी पीछे छोड़ देगी। 25 एशिया प्रशांत देशों पर अंतर्राष्ट्रीय थिंक टैंक लोवी इंस्टीट्यूट की एक स्टडी रिपोर्ट में यह दावा किया गया है। दुनिया की आर्थिक और सामरिक ताकत अब पूरब की ओर बढ़ रही है। नंबर थ्री, टेक्नोलॉजी। भविष्य की तकनीक के क्षेत्र में होने वाले विकास इंसानी भविष्य के लिए नई संभावनाओं के रास्तों को खोल देंगे। ट्रांसपोर्टेशन, डाटा, क्वांटम कंप्यूटिंग से लेकर वर्चुअल रियलिटी के क्षेत्रों में रिसर्च के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स का निवेश किया जाएगा। ऐसे में आने वाला भविष्य तकनीकी नजरिए से काफी समृद्ध होने वाला है। नंबर चार, इंफ्रास्ट्रक्चर। भारत के सड़क और परिवहन सेक्टर में महत्वपूर्ण बदलाव होंगे। सॉल्यूशंस का विकास होगा। ऊर्जा संवाद में भी बड़े बदलाव देखेंगे। सौर और विद्युत क्षेत्र में नवाचार और निवेश का विकास होगा। भारत के शहरों में स्मार्ट सिटीज का विकास होगा। जल संसाधन के प्रबंधन में सुधार होगा और नदियों का संरक्षण महत्वपूर्ण होगा।
नंबर फाइव, सोलर एनर्जी। यह जानकारी council on energy, environment and water C द्वारा जारी एक रिपोर्ट में सामने आई है, जिसका मतलब है कि यदि 2050 तक भारत अपने कार्बन एमिशन को शून्य करना चाहता है तो उसे अपनी 83 फीसदी बिजली रिन्यूएबल रिसोर्सेज से प्राप्त करनी होगी। हालांकि इसमें जल विद्युत क्षमता को शामिल नहीं किया गया है।
नंबर छह, कंडीशन ऑफ फॉरेस्ट। सरकार और जनता के सहयोग से वन्यजीव संरक्षण में महत्वपूर्ण कदम उठाएंगे। वन्यजीवों के लिए सुरक्षित क्षेत्रों की स्थापना की जाएगी। वन संरक्षण और पुनर्निर्माण के लिए वन कटाई को नियंत्रित करने के लिए कठिन नियमों को लागू किया जाएगा, जिससे भारत सभी देशों से पेड़ पौधों के मामले में आगे होगा। नंबर सेवन, स्पेस अचीवमेंट। 2050 तक भारत बहुत सी नई नई सैटेलाइट लॉन्च करेगा, जैसे GSLV M K three, I R N S S project ISRO चांद पे रोवर भेजने के बाद मार्स पर 2050 तक रोवर भेज देगा। यही नहीं, भारत रियूजेबल रॉकेट का भी इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा और बड़े से बड़े मिशन के लिए करेगा और भारत को नंबर वन सुपर पावर बनाने में मदद करेगा।
नंबर आठ, स्मार्ट विलेज एंड सिटी, जिसके तहत भारत के कई शहरों को स्मार्ट और तकनीकी दृष्टि से बेहतर बनाने का प्रयास किया जा रहा है। गांवों के डिजिटलीकरण माध्यम से हम गांवों को तकनीकी दृष्टि से मजबूत बनाएंगे और गांवों की भी एक अलग दर्जा मिलेगा और रोजगार के लिए किसी को गांव से बाहर नहीं जाना पड़ेगा। नंबर नौ, एक्सप्रेस वे प्रोजेक्ट। यह प्रोजेक्ट भारत के महत्वपूर्ण शहरों को तेजी से जोड़ने का उद्देश्य रखता है। इस प्रोजेक्ट के माध्यम से व्यापार, पर्यटन और परिवहन में सुधार होगा। कई महत्वपूर्ण हाईवे और मोटरवे के निर्माण का प्लान बन रहा है जो शहरों को जोड़ेगा। यह प्रोजेक्ट भारतीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देगा तथा व्यापार भी आसान बनाएगा।
टेन डिजिटलाइजेशन, इससे डिजिटल भुगतान, डिजिटल बैंकिंग और अन्य ऑनलाइन वित्तीय सेवाएं आम लोगों के लिए उपलब्ध हो रही हैं। ऑनलाइन शिक्षा प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से लोग विभिन्न प्रकार की पढ़ाई कर रहे हैं और आई गवर्नेंस के तहत सभी सरकारी सेवाएं ऑनलाइन हो जाएंगी, जिससे सभी का टाइम बचेगा। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें।